तो दोस्तों आज है 29 जनवरी 2024, बाजार में आज बहुत ही बढ़िया तेजी देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 क्लोजिंग दिया 21,737 पॉइंट पे, लगभग 1.80% तेजी के साथ। बट आज का क्लोजिंग दोस्तों बिल्कुल ही अच्छी लेवल पे नहीं हुआ। आज अगर क्लोजिंग इक्कीस हज़ार साढ़े सात सौ के ऊपर होता तो वो दोस्तों कल के लिए मैं बोलता कि एक अच्छा सिग्नल है। बट आज का क्लोजिंग क्योंकि इक्कीस हज़ार साढ़े सात सौ के नीचे हुआ, ये मैं बोलूँगा कल अगर ठीक ठाक नहीं रहा तो मार्केट में थोड़ा बहुत शॉर्ट टर्म बेसिस पे डाउनफॉल भी हो सकता है और इसका प्रूफ भी मैं आपको आगे दे दूंगा। एनीवे, तो बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट है SHARE MARKET से रिलेटेड, साथ में ग्लोबल मार्केट का हालचाल, एफएसडीएस का डेटा और मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कल मार्केट प्रेडिक्शन। तो रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी को प्लीज वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे मार्केट एनालिस्ट द्वारा क्या स्टेटमेंट दिया कि कल मंगलवार के दिन बाजार किस तरह मूव कर सकता है। तो दोस्तों इस टॉपिक को कवर किया एच डी एफ सी सिक्योरिटीज द्वारा एक एनालिस्ट ने, इनके अकॉर्डिंग आज जहां पे निफ्टी क्लोजिंग दिया और यहां पे निफ्टी हमने देखा लास्ट कुछ समय से लोअर टॉप यानी लोअर हाई बिल्ड करा। इसका मतलब ये है कि सपोज यहाँ पे एक हाई है, उसके बाद यहाँ पे मतलब जो हाई है ना पीक, वो धीरे धीरे नीचे की तरफ शिफ्ट हो रहा है ऐसे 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 करके, ठीक है, जो कि बेसिकली एक बेरिश सिग्नल है। तो इनके अकॉर्डिंग देखिए, जो अभी अभी मैं आपको बोल रहा था कि इक्कीस हज़ार साढ़े सात सौ का अगर ऊपर क्लोजिंग देता वो बहुत अच्छा रहता, बट यहाँ पे देखिए इनके अकॉर्डिंग सेम चीज़ मेंशन किया, इक्कीस हज़ार साढ़े सात सौ कल के लिए एक बहुत ही क्रूशियल लेवल हो सकता है। और उसके साथ साथ दो इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट की लेवल भी मेंशन किया, एक इक्कीस हज़ार साढ़े सात सौ, दूसरा इक्कीस हज़ार आठ सौ। अगर इसके ऊपर पहुंच गया तो उस केस में मार्केट में एक अच्छा मूव आ सकता है, इवन बाईस हज़ार तक भी जा सकता है। अगर इस लेवल पे रेजिस्टेंस फिर से मिल गया तो उस केस में नीचे थोड़ा सा डाउनफॉल भी हो सकता है, इवन थोड़ा बाजार वॉलेटाइल भी हो सकता है। एट द सेम टाइम एक सपोर्ट लेवल भी मेंशन किया इक्कीस हज़ार छः सौ के अराउंड। खैर यहाँ पे हो गया, हमने देख लिया इकोनॉमिक टाइम के वेबसाइट पे। अब हम बात करेंगे मनी कंट्रोल के वेबसाइट में एक और एनालिस्ट ने अपना एक व्यू रखा, technical view, Nifty form strong bullish candle, okay 21,750, same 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 जैसे कि अब मैं भी बोला, अभी देखिए और एनालिस्ट ने भी बोला, अभी ये एनालिस्ट ने भी सेम चीज़ मेंशन किया, इक्कीस हज़ार साढ़े सात सौ क्रूशियल फॉर फर्दर अपसाइड। तो अगर निफ्टी को ऊपर बढ़ना है इक्कीस हज़ार साढ़े सात सौ आज भी हमने देखा इस लेवल पे आया था, टच किया था, रेजिस्टेंस मिला था। तो इनके अकॉर्डिंग जो मेंशन किया है कि इक्कीस हज़ार साढ़े सात सौ अगर ब्रेक कर लिया तो उस केस पे ग्रेजुअली निफ्टी भी जो है बाईस हज़ार तक पहुंच सकता है। अदरवाइज नीचे की तरफ इक्कीस हज़ार पाँच सौ से छः सौ के आसपास सपोर्ट मिलने का पूरा पूरा चांस है। बट तीसरा एक एनालिस्ट ने कुछ ऐसा स्टेटमेंट दिया कि Nifty expected to face selling pressure, support at 21,250। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि क्या निफ्टी फिफ्टी फिर से इक्कीस हज़ार दो सौ पचास जो कि लास्ट दो ट्रेडिंग वीक पे हमने देखने को मिला था इस लेवल के आसपास पहुंच गया था, क्या फिर से यहाँ पे गिरावट होगा, फिर से बाउंस बैक होगा इस लेवल से? क्या लगता है आपके अकॉर्डिंग? प्लीज मुझे बताइए अपना वैल्यूएबल ओपिनियन। खैर कल के लिए दोस्तों आपको मैं छह ऐसे इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर नजर रखने के बोलूंगा।
बिकॉज ये सारी कंपनी बहुत इंपॉर्टेंट है, खास करके इसमें बहुत सारी कंपनीज निफ्टी फिफ्टी का भी है और जिसका आज क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आउट हुआ, यानी कल दोस्तों, यानी तीस तारीख को एक्चुअल इंपैक्ट जब ब्रोकरेज द्वारा सुबह सुबह रेटिंग दिया जाएगा, टारगेट प्राइस आएगा, एक्चुअल इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले कंपनी का नाम है Bajaj finance limited. कंपनी का रिजल्ट ऑलरेडी मैं रिव्यू कर चुका हूँ लास्ट वीडियो में। अब देखिए कंपनी का रिजल्ट ना ठीक ठाक हुआ है, इसको आप बहुत अच्छा नहीं बोल सकते क्योंकि मार्केट का जो एस्टिमेट था उसको बीट नहीं कर पाया और कहीं ना कहीं मार्जिन के अंदर थोड़ा बहुत हमें श्रिंक देखने को मिला। नेक्स्ट अगर हम बात करें बीपीसीएल, इसका रिजल्ट काफ़ी ठीक ठाक हुआ है, जिसके चलते अब वैसे भी अगर देखा जाए बाजार में थोड़ा बहुत तेज़ी था आज बीपीसीएल की शेयर या ओ टू सी बिजनेस के ऊपर भी काफ़ी अच्छा मूवमेंट देखने को मिला, तो कल इसके ऊपर नजर रखना, ये भी निफ्टी की शेयर है। उसके बाद बात करें बेल, ठीक है, बेल मतलब आपके भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड जो कि डिफेंस सेक्टर की कंपनी, इसका भी आज रिजल्ट आउट हुआ है दोस्तों और रिजल्ट भी काफ़ी ठीक ठाक हुआ है। मैं आपको थोड़ा शॉर्ट यहाँ पे दिखा देता हूँ, शॉर्ट में ये देखिए फोर्टी परसेंट के आसपास हमें ग्रोथ देखने को मिला, ठीक है। उसके बाद बात करें आपके गेल, ये भी निफ्टी के शेयर है, इसमें भी आज काफ़ी अच्छा तेज़ी देखने को मिला। इसका भी रिजल्ट एक ठीक ठाक टाइप का हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हो। साथ में कंपनी पाँच रुपये पचास पैसे की, मतलब साढ़े पाँच रुपये का डिविडेंड भी डिक्लेयर किया। उसके बाद बात करें एनटीपीसी, ये भी निफ्टी का शेयर है, इसका भी आज रिजल्ट आउट हुआ। कल देखिए ये सारे शेयर ना ज़्यादातर देखिए निफ्टी फिफ्टी का शेयर है, नज़र रखिए क्योंकि बिकॉज ये सारे शेयर में अगर ऊपर नीच हुआ तो इंपैक्ट आपको पूरा देखने को मिलेगा, खास करके आईटीसी लिमिटेड, क्योंकि आईटीसी लिमिटेड में वेटेज बहुत ज़्यादा है, टॉप टेन वेटेज वाले कंपनी में से आईटीसी लिमिटेड निफ्टी फिफ्टी का। तो आईटीसी लिमिटेड का भी आज रिजल्ट आउट हुआ है, जो कि लास्ट वीडियो में ऑलरेडी मैं इसको कवर कर चुका हूँ। और अच्छी बात यह है कि कंपनी आज की डेट पे छः रुपये समथिंग यहाँ पे डिविडेंड डिक्लेयर किया, साथ में मार्केट का जो एस्टिमेट था उसको दोस्तों बहुत आसानी से बीट कर दिया, ये बेस्ट पार्ट है। तो हो सकता है कि कल आईटीसी लिमिटेड के शेयर में एक अच्छा मूव देखने को मिले। तो ये छह शेयर मैं आपको बोलूँगा कल नज़र रखना जरूरी है। और भी देखिए बहुत सारे कंपनी कल रिजल्ट आउट करेगा, उसके ऊपर ऑलरेडी मैं कल ही वीडियो बना दूंगा। खैर अभी हम बात करेंगे ग्लोबल मार्केट। अब देखिए ग्लोबल मार्केट में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिला। अभी यूएस मार्केट में, मतलब यूएस में समय हुआ है बारह बज के तीन मिनट, कुछ समय पहले ही देखिए पॉजिटिव में था, अभी देखिए नेगेटिव में। तो इसके पीछे रीज़न बहुत ही सिंपल है, थर्टी फर्स्ट को, थर्टी फर्स्ट क्या है, थर्टी फर्स्ट थोड़ा डेट को याद करके रखना, थर्टी फर्स्ट को आउट होगा आपके एफओएमसी मीटिंग की आउटकम, और उसके पहले मार्केट थोड़ा सा वॉलेटाइल आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो थर्टी फर्स्ट को मैं आपको अपडेट दे दूंगा, बट उसके पहले की बात करें बाजार थोड़ा सा वॉलेटाइल होने का चांस है, जिसके चलते डाउ जोन्स जहाँ पे थोड़ा बहुत करेक्शन हो रहा है, मतलब थोड़ा बहुत नेगेटिव पॉजिटिव, यहाँ पे भी सेम चीज़ देखिए नैस्डैक कितना ज़्यादा वॉलेटाइल देखिए शुरू हुआ यहाँ पे, फिर देखिए नीचे गिरा, फिर देखिए ऊपर गया, फिर ऐसे ऐसे करके अभी ऊपर की तरफ। तो कहीं ना कहीं वॉलेटिलिटी हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिला यूएस मार्केट में। बट अच्छी बात यह भी है ये सब के बीच में कि यूएस की 10 साल की बॉन्ड डील में ऑलमोस्ट डेढ़ परसेंट के आसपास हमें ड्रॉप देखने को मिला, जो कि इक्विटी मार्केट के लिए अच्छी है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, एक और अच्छी बात यह है कि ब्रेंट क्रूड के अंदर जो लास्ट कुछ दिनों पे एकदम से स्पाइक देखने को मिला, तेज़ी देखने को मिला, उसके अंदर आज ऑलमोस्ट एक परसेंट की गिरावट हुआ।
तो कल दोस्तों रिलायंस वगैरह ये सारे शेयर के ऊपर आपका नज़र होना चाहिए। उसके साथ साथ देखिए थोड़ा सा नेगेटिव अपडेट ये भी है कि विप्रो लिमिटेड एरिया में थोड़ा सा करेक्शन हुआ। Infosys लिमिटेड जो कि निफ्टी की टॉप टेन वेटेज की शेयर है, इसमें भी आधा परसेंट के आसपास ड्रॉप। और थोड़ा सा और ख़राब न्यूज़ ये भी है कि हमारे एच डी एफ सी बैंक, जैसे कि आपको मालूम है कि H D F C bank, Reliance industry, ये कुछ ऐसे कंपनी की शेयर है, इसमें अगर दो ढाई परसेंट ऊपर नीचे हो गया तो मार्केट को पूरा इधर से उधर करवा सकता है। जैसे कि H D F C bank result out होने के बाद हमने देख लिया सात आठ परसेंट क्रैश किया था, पूरा मार्केट को भी खींच के नीचे नीचे ले गया। सेम चीज़ आज रिलायंस को देख लीजिए, आठ परसेंट सात परसेंट ऊपर चला गया, मार्केट को भी पूरा खींच के ऊपर के लेके गया। सेम चीज़ देखिए H D F C bank की शेयर अभी देखिए एडीआर वर्जन में two point six two percent sorry two point six zero percent drop हो चुका है। तो अगर ये क्लोज होने से पहले रिकवर नहीं हो पाया तो मे बी कल इसका इंपैक्ट आपको कल थोड़ा सा नेगेटिवली देखने को मिल सकता है। अब गिफ्ट निफ्टी भाई साहब बहुत ऊपर पहुंच चुका है। ये जो अपडेट मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, ये देखिए दस बज के पच्चीस मिनट का एकदम लेटेस्ट अपडेट है। तो उसके अकॉर्डिंग गिफ्ट निफ्टी अभी चल रहा है इक्कीस हज़ार नौ सौ नौ पॉइंट पे, जबकि आज निफ्टी फिफ्टी क्लोजिंग दिया था इक्कीस हज़ार सात सौ सैंतीस पॉइंट पे। तो हो सकता है कि कल एक गैप ओपनिंग देखने को मिले, बट इक्कीस हज़ार साढ़े सात सौ के ऊपर सस्टेन कर पाना थोड़ा सा टफ रहेगा। अगर सस्टेन कर गया, स्टेबल हो गया तो उस केस में ऊपर जाएगा, अदरवाइज नीचे आएगा, ठीक है। अब बाकी बात करेंगे एफ एस डी एस का डेटा, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। तो आज एफ एस द्वारा थोड़ा सा हमें परचेजिंग देखने को मिला 110 करोड़ के आसपास, और डी I S ने आज काफ़ी अच्छा माल उठाया है, लिटरली 3221 करोड़ के आसपास शेयर। तो आज एफ एस द्वारा भी से, अ, बाइंग देखने को मिला और डी एस द्वारा भी बाइंग देखने को मिला। बाकी बात करें दोस्तों इसराइल और हमास के बीच में अभी थोड़ा सा ट्विस्ट एंड टर्न हमें देखने को मिला। क्या यूएस फिर से ऑफिशियली एंट्री लेगा ये वॉर में? तो ऐसा ही दोस्तों कुछ न्यूज़ निकल कर आया, जैसे कि आप देख सकते हो US troops killed in Middle East as fear of wider war deepen. तो ये जो जंग है और आगे तक बढ़ सकता है, क्योंकि हाल ही में कुछ ऐसा न्यूज़ निकल के आया था कि ड्रोन अटैक के ऊपर, मतलब यहाँ पे ड्रोन अटैक किया था कुछ ऐसे यूएस सर्विस मेंबर के दोस्तों यहाँ पे टोटल तीन लोग यहाँ पे मारे गए थे। तो उसको काउंटर करने के लिए यूएस ने भी अपना ट्रूप्स भेजा है इस जंग में, और वहाँ पे जाके वो जो जॉर्डन वाला पार्ट है ना, वहाँ पे जाके बहुत सारे लोगों को या मतलब जो वहाँ पे ओपोनेंट वाला था उनको यहाँ पे मार भी दिया। अब बात करेंगे टी ए थर्टी फाइव के अंदर थोड़ा बहुत हमें आज तेज़ी के साथ क्लोजिंग देखने को मिला वन परसेंट। खैर ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स था। अब चलिए मैं आपको सीधा टेक्निकल चार्ट पैटर्न को लेकर चलता हूँ, वहाँ पे जाके थोड़ा इस टॉपिक को डिटेल में अच्छे से समझेंगे। ओपन कर लिया निफ्टी फिफ्टी की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न, साथ में ये जो एक एक कैंडल है ना एक दिन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो देखिए कल सबसे पहली चीज़ यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स है, जैसे कि मैं अभी अभी बोल रहा था, सारे एनालिस्ट द्वारा भी मेंशन किया था, इक्कीस हज़ार साढ़े सात सौ कल सबसे इंपॉर्टेंट लेवल होने जा रहा है। मेरे बात को अच्छे से एकदम ध्यान से सुनना धीरे धीरे। इक्कीस हज़ार साढ़े सात सौ के ऊपर अगर निफ्टी स्टेबल हो गया, स्टेबल अगर हो गया, ऐसा नहीं कि टच किया फिर से नीचे आ गया, ऐसा नहीं है, अगर स्टेबल हो गया तो फर्दर ऊपर मूव करेगा, बाईस हज़ार तक आराम से पहुंच जाएगा।
अगर स्टेबल नहीं हो पाया तो नीचे की तरफ गिरावट होने का पूरा पूरा पॉसिबिलिटी है। मेरे बात को अच्छे से ऑब्जर्व करने की कोशिश करना, मैं आपको थोड़ा शॉर्ट टर्म में दिखा देता हूँ कि इक्कीस हज़ार साढ़े सात सौ क्यों इतना ज़्यादा क्रूशियल लेवल है। सबसे पहले देखिए यहाँ पे ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, ये एक महीने के चार्ट पैटर्न है, ठीक है। तो जनवरी के फर्स्ट वीक पे भी हमने देखा था रेजिस्टेंस, फिर देखिए रेजिस्टेंस, फिर देखिए इसको ब्रेक करके ऊपर पहुंच गया बाईस हज़ार पे ऑल टाइम हाई टच किया, फिर देखिए जैसे गिरावट हुआ था फिर से रेजिस्टेंस, फिर से रेजिस्टेंस, आज फिर से रेजिस्टेंस यहाँ पे ही मिला है, ठीक है। तो कल दोस्तों इक्कीस हज़ार साढ़े सात सौ इसलिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण लेवल होने जा रहा है। अगर इसके ऊपर स्टेबल हो गया, मेरे बात को सुनना अच्छे से, अगर स्टेबल हो गया तो फर्दर ऊपर मूव करेगा, अगर स्टेबल नहीं हो पाया तो नीचे गिरावट होगा। ऊपर की तरफ तो बाईस हज़ार की लेवल है, बट नीचे की तरफ अगर गिरावट हुआ तो उस केस में इक्कीस हज़ार साढ़े चार सौ एक अच्छा सपोर्ट लेवल बन सकता है। इसके नीचे ऑब्वियसली साढ़े इक्कीस हज़ार का लेवल, because परसों क्या है, कल परसों दोस्तों बैंक निफ्टी एक्सपायरी, और बैंक निफ्टी का पोजीशन निफ्टी फिफ्टी से थोड़ा सा और वीक है, because H D F C bank जिस दिन क्रैश हुआ था उसके बाद देखिए बैंक निफ्टी कहाँ से कहाँ पहुँच गया था एक बैंक की वजह से। उसके बाद ऑब्वियसली और भी बहुत सारे बैंक के शेयर में थोड़ा गिरावट देखने को मिला था, ठीक है। तो बैंक निफ्टी भी कल काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने जा रहा है। अगर छियालीस हज़ार के ऊपर पहुँच गया तो उस केस में ऊपर मूव करेगा, इवन निफ्टी फिफ्टी को साथ में लेकर जाएगा, अदरवाइज थोड़ा बहुत वॉलेटाइल होने का ही सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। बाकी दोस्तों जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट आएगा तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा। प्लीज़ चैनल के साथ जुड़े रहिए और वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक करके जरूर एनकरेज करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय।